नमस्कार, मैं डॉक्टर Manak Jain एसपीसी राजकीय महाविद्यालय, अजमेर। आज हम B.A.PART प्रथम के प्रथम प्रश्न पत्र का अध्ययन करेंगे और इसमें हम ये देखेंगे कि प्राचीन भारत के प्रमुख शिक्षा के केंद्र कौन-कौन से थे या प्राचीन भारत की महत्वपूर्ण शिक्षण संस्थाएँ कौन-कौन सी थी। उत्तर है, भारत के आरंभ में व्यवस्थित शिक्षण संस्थाओं की स्थापना नहीं हुई थी। वैदिक काल में बालक प्राय अपने घर पर ही वृद्ध जनों अथवा पिता से शिक्षा ग्रहण करते थे। महाकाव्य काल में तपोवन आश्रम प्रणाली प्रचलित थी, जिसमें छात्र वनों में स्थित आश्रमों में ऋषि मुनियों के चरणों में बैठकर विविध प्रकार की शिक्षा ग्रहण करते थे। इसके उपरांत मौर्य और गुप्त शासन काल के अंतर्गत सुसंगठित शिक्षण संस्थाएँ व्यापारिक नगरों, तीर्थ स्थलों एवं साम्राज्य की राजधानियों में स्थापित की जाने लगी। चंद्रगुप्त, समुद्रगुप्त, हर्षवर्धन आदि स्वयं भी विद्वान थे और उनकी राज्यसभा विद्वानों से अलंकृत रहती थी। काशी उस काल में शिक्षा का प्रख्यात केंद्र था। यहाँ के सुसंस्कृत विद्वान प्राय विवादास्पद विषयों पर निर्णय देते रहते थे जो सभी को मान्य होते थे। उज्जैन ज्योतिष का केंद्र था तथा वाराह मिहिर उस काल के सर्वश्रेष्ठ ज्योतिषी थे। उस काल में कुछ प्रमुख शिक्षा केंद्र कांची, तक्षशिला, मिथिला, कन्नौज, धारानगरी, कल्याणी आदि थे। कालांतर में ये शिक्षण संस्थाएँ बौद्ध विहारों विहारों में केंद्रित हो गई और विकसित होकर विश्वविद्यालय का रूप धारण करने लगी। उस काल के प्रमुख विश्वविद्यालय इस प्रकार हैं। पहला विश्वविद्यालय है तक्षशिला विश्वविद्यालय। इस विश्वविद्यालय को भारत की प्राचीनतम शिक्षण संस्था होने का गौरव प्राप्त है। विद्यार्थियों, आधुनिक पाकिस्तान में रावलपिंडी से लगभग 28 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इतिहासकारों के अनुमान के अनुसार इसकी स्थापना रामचंद्र जी के भ्राता भरत के पुत्र तक्ष द्वारा की गई थी। इसी कारण इसे तक्षशिला कहा जाता है। बौद्ध ग्रंथों में भी इसका उल्लेख किया गया है। इसके अनुसार इस विश्वविद्यालय में अनेक विषयों के दक्ष विद्वान रहते थे जो स्वतंत्रता पूर्वक अपने विषय के अध्ययन कार्य में व्यस्त रहते थे। ये सभी प्रकांड पंडित अवैतनिक रूप से कार्य करते थे। गुरु दक्षिणा का आधार छात्र की आर्थिक स्थिति पर निर्भर था, जो एक सहस्र कांस्य पर्ण यानी चांदी का सिक्का 58 ग्रेन तोल का से अधिक नहीं होता था। निर्धन छात्रों को निःशुल्क शिक्षा दी जाती थी। ये छात्र अध्ययन के साथ साथ अपने आचार्य की सेवा भी करते थे। यहाँ धनी व निर्धन छात्रों में किसी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाता था। आचार्य ही छात्रों के संरक्षक होते थे तथा वे अपने छात्रों के चहुमुखी उन्नति के लिए प्रयत्नशील रहते थे।
यहाँ निश्चित पाठ्यक्रम तथा शिक्षा सत्र नहीं होते थे। यहाँ आचार्य को संतुष्ट होने पर छात्र की शिक्षा पूर्ण मान ली जाती थी। शिक्षा पूर्ण करने पर छात्रों को उपाधि देने की प्रथा भी इस विश्व प्रथा इस विश्वविद्यालय में नहीं थी। यहाँ छात्रों को लगभग सिक्सटीन ईयर की अवस्था में भर्ती किया जाता था। लगभग आठ नौ वर्ष की अवधि में उसकी शिक्षा पूर्ण हो जाती थी। मौर्य सम्राट चंद्रगुप्त ने भी अपनी युवा अवस्था में यहाँ शिक्षा प्राप्त की और शिक्षा पूर्ण हो जाने पर ही ही पूर्ण हो जाने पर ही वह यहाँ से प्रस्थान किया था। चंद्रगुप्त, मौर्य सम्राट चंद्रगुप्त ने भी अपनी युवा अवस्था में यही शिक्षा प्राप्त की थी। अष्टाध्यायी के रचयिता पाणिनि, अर्थशास्त्र के निर्माता आचार्य विष्णुगुप्त यानी चाणक्य का उच्च कोटि के तथा उच्च कोटि के शल्य चिकित्सक कुमार गुप्त भी इसी विश्वविद्यालय के स्नातक थे। जातक कथाओं से ज्ञात होता है कि बौद्धि सत्व यानी महात्मा बुद्ध ने के पुत्र ने अपने पुत्र जन्म से यहाँ शिक्षा प्राप्त की थी। कौशल नरेश प्रसेनजीत वैशाली के महाली कुशीनगर के मल वासुबंधु तथा ख्याति प्राप्त वैद्य जीवक व सुयोग्य व्यक्ति आदि सुयोग्य व्यक्ति इसी विश्वविद्यालय में शिक्षा ग्रहण करते थे। यहाँ अठारह प्रकार की शिल्प, व्याकरण, आयुर्वेद, राजनीति, अर्थशास्त्र, वेद वेदांग की शिक्षा दी जाती थी तथा सूर्योदय से पूर्व ही अध्यापन कार्य आरंभ हो जाता था, जो दोपहर तक चलता था। संध्या के समय छात्रगण अपने पाठ की पुनरावृत्ति करते थे। भारत के प्रवेश द्वार के समीप स्थित होने के कारण आक्रमणकारियों द्वारा इसे ध्वस्त कर दिया गया। पाकिस्तान में आज भी इसके खंडर रावलपिंडी के निकट देखे जा सकते हैं। दूसरा विश्वविद्यालय है नालंदा विश्वविद्यालय। यह नालंदा विश्वविद्यालय बिहार के आधुनिक बड़ा गाँव के पास स्थित है। इसे प्राचीन भारत के सर्वाधिक महान और उच्च कोटि के विश्वविद्यालय होने का श्रेय प्राप्त है। इसका प्राचीन नाम नाल था, जिसे वह धीरे धीरे नालंदा कहा जाने लगा। सम्राट अशोक को इसका संस्थापक माना जाता है। विद्यार्थियों, अधिकांश विद्वानों के मतानुसार इसका उत्कर्ष चीनी यात्री फाहियान के समय हुआ, जो चार सौ पाँच ईस्वी में चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के शासन के अंतर्गत भारत आया। चीनी यात्री इत्सिंग के कथनानुसार इस विश्वविद्यालय में आठ बड़े हॉल तथा 300 कमरे थे। कमरे संभवतः छात्रों के रहने के निमित्त बनाए गए हों। चीनी यात्री हेनसांग के अनुसार इस विद्या विश्वविद्यालय में दस सहस्त्र विद्यार्थी महायान तथा बौद्ध मत की व अन्य शाखाओं की शाखाओं, वेदों तथा जादू टोने आदि का अध्ययन करते थे। पद्मिनी सेन गुप्ता के अनुसार नालंदा विश्वविद्यालय शिक्षा के उत्कर्ष के लिए बौद्ध मत की ये then थी कि उसके प्रसिद्ध विहार रूपी विश्वविद्यालय सभी के लिए समान रूप से खुले थे, केवल द्विज और बौद्धों के लिए ही नहीं। नालंदा को अंतर्राष्ट्रीय ख्याति का विश्वविद्यालय माना जा सकता है, क्योंकि चीन तक के छात्र बौद्ध मत की शिक्षा ग्रहण करने के लिए चतुर्थ और पंचम शताब्दी में यहाँ आते थे। इस विश्वविद्यालय यह विश्वविद्यालय पटना के समीप स्थित बिहार शरीफ के दक्षिण पश्चिम में लगभग 12 किलोमीटर की दूरी पर स्थित था। यह महायान और हीनयान दोनों संप्रदायों के एक एक मठ बने हुए हैं। गुप्त शासक वंश के शासकों सम्राट हर्षवर्धन तथा बंगाल के पाल वर्षीय वंशीय नरेशों द्वारा विश्वविद्यालय के व्यय की पूर्ति के लिए लगभग 100 ग्राम दान में दिए गए थे। यहाँ के कृषक नियमित रूप से चावल, घृत, दुग्ध आदि भारी मात्रा में नालंदा विश्वविद्यालय को प्रतिदिन अर्पित करते थे। बौद्ध ग्रंथों से ज्ञात होता है कि सुवर्णद्वीप आधुनिक सुमात्रा के शासक द्वारा भी विश्वविद्यालय को भारी आर्थिक सहायता दी गई थी। हेनसांग, ताताओ ली हुई आदि अनेक विद्वानों ने इस विश्वविद्यालय में शिक्षा ग्रहण की। यहाँ के पद्म संभव आदि विद्वान तिब्बत से बौद्ध धर्म का प्रचार करने गए थे। संक्षेप में कहा जा सकता है कि नालंदा विश्वविद्यालय हर्षकालीन भारत का गौरवान्वित विश्वविद्यालय था। इति नमस्कार।